नमस्कार दोस्तों मैं हूँ केशव खेरा और सामसंग ने आज अपने तीन नए स्मार्टफोन को भारती बजार में लाँच किया है जिसके नाम है सामसंग गलक्सी A6 प्लस और सामसंग गलक्सी A6 सद सद कंपनी ने एक कम रेंज का J6 फोन भी लाँच किया है पर क्योंकि आज हमार पास आचुका है सामसंग गलक्सी A6 प्लस इसलिए मैं आपको इसकी अन्बॉक्सिंग और फॉस्ट इंप्रेशन दिखाता हूँ तो चलिए अब इसके बॉक्स को काट लेते हैं तो यह मैंने इसकी बॉक्स को खोल लिया है और फिलाद मैं इसको नहीं हम दता हूँ और आपको दिखाता हूँ यह फोन और उसका बॉक्स कॉंटेंट यहां पर आप देख सकते हैं कि काफी शांदार दिखने वाला स्मार्टफोन है पीछे से काफी हद तक आपको जेसन परो की तरह दिखेगा वर एनिवे इसके बारे में बात में बताऊंगा अब ही मैं इसको अन करके साइड में रखता हूँ इसका बॉक्स कॉंटेंट देखें अगर हम तो इसमें आपको मिलेगी यह क्विक स्टार्ट गाइड हिंदी में भी दी है सार वैल्यू के बारे में बताया है और वारंटी कार्ट भी दिया है इसके साथ साथ इसमें आपको मिलेंगे यह फोन्स माइक्रो यूस्बी केबल सिम एजेक्टर टूल और पावर राप्टर में लेगा जो कि 5 वोल्ट 1.5 आम्प्यार का है तो यानि जब आप इस फोन को मार्केट से खरे देंगे यह सारी सेसरी आपको इस फोन के साथ मिलेगी अब इस फोन के फर्स्ट इंपरशन के शुवात इसके डिजाइन से की जाए तो आप देख सकते हैं कि फोन देखने में फ्रंट से काफी अच्छा लख रहा है तो फोन काफी अच्छा है और शांदार रहेगा अब बात करें इसके डिस्प्ले की और इंटर्न स्पेसिफिकेशन की इतने अच्छे स्पेसिफिकेशन और इस प्राइज में आने के बाद कम्पनी इसमें आपको सिर्फ स्नाप्डगन 450 ही मोया करा रही है इसमें 600 सीरीज का कोई प्रस्पासर होना चाहिए था पर अगर हम बात करें इसके दूसरे अस्पेक्ट की तो वो आपको ज़रू पसनाएंगे इसमें आपको मिलती है 64GB की इंटर्न स्टोरेज 4GB की रैम और 3500MH की बैटरी साथ-साथ इसके बैक साइड पर आपको मिलते है 16 मेगा पिक्सल प्लस 5 मेगा पिक्सल के डूल रे सेंसर यहाँ पर आप देख सेते हैं कि कितने शटर स्पीड फास्ट है इसकी वो के एफेक्ट आपको मेले गए यहों कि डूल रे कामरास दिये हैं इसमें इसके साथ-साथ अगर हम इसकी वीडियो कॉलिटी देखें तो आप इसमें फुल-HD वीडियो रेकॉड कर सकते हैं वहीं इसके लावा इसकी जो खास बात है वो इसका फ्रेंड कैमरा इसमें आपको मिलता है 24 मेगा पिक्सल का फ्रेंड कैमरा वेथ एफ 1.9 अपर्चर खाला की कैमरा क्वालिटी भी जज्जमेंट अभी देना ठीक नहीं रहेगा पर शर्टर स्पीड आप दिखते हैं कितनी फास्ट है पोर्टेंड मोड भी है आपको फ्रेंड में मिलेगा आपका बैक साइड पर बलर करने का आपको उप्शन मिलेगा इसमें और इसमें आपको फ्लैश लैट भी मिलती है अद्रीड वोन में इसमें आपको 물론 और फ्लैट मिलता है इसमें इसमें आपको जेश्चर फीचर मिल जाएंगे multi window option भी मिल जाएगा और game mode भी मिल जाएगा overall कहने का मतलब यह है कि इस phone में आपको सब कुछ अच्छा मिल रहा है camera, design, display, battery जहाँ यह phone थोड़ा सा पीछे रह जाएगा वो है इसका processor snapdragon 450 इस price range में मेरे साब से ठीक साबित नहीं होगा अगर आप इस phone का review जाने चाते हैं तो प्लीज आप मेरे convox में रखें साथ-साथ अगर आप इस phone का किसी दूसरे phone से comparison देखने चाते हैं तो वो भी आप लीचे mention कर सकते हैं और अभीशा की तरह अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज इस लाइक करें शेर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कों लंगुर है Until then, this is केशव खेरा, signing off